10वीं पास संजय मुंबई में जाता है। मुंबई में जाकर सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी करता है और सिक्योरिटी गार्ड का नौकरी करते करते संजय आज अरबपति है। तिरपन कंपनियां उसने खड़ी कर दी और तिरपन कंपनियों की कहानी जब पुलिस वालों ने सुनी तो पुलिस के पैरों तले जमीन खिसक गई। Sanjay Rai या कहिए कि Sanjay Rai शेरपुरिया, सब एक ही आदमी का नाम है। और Sanjay Rai जब गिरफ्तार होता है तब Sanjay Rai के पास से तीन अलग-अलग आधार कार्ड मिलता है। अब Sanjay Rai के पिता असम में परचून की दुकान चलाते थे, वो छोटी सी दुकान चलाते थे और असम को छोड़कर ये लोग गाजीपुर में आ गए, क्योंकि असम में नक्सलवाद बढ़ रहा था और नक्सलवाद के डर के कारण गाजीपुर में आकर खेती वगैरह करने लगे। दसवीं पास करके घर का लड़का संजय मुंबई गया सिक्योरिटी गार्ड का नौकरी करने और उसके बाद से उसने मुंबई से गुजरात में जाकर एक पूरा का पूरा कंपनी खड़ा किया, 1200 करोड़ रुपए का लोन लिया। और उसके बाद एक और खबर जानिए कि फोर्ब्स के बिलियनियर की क्लब की सूची में उसका नाम शामिल हुआ। इस बीच Sanjay Rai की पत्नी, इनकी कहानी आती है। कहा जाता है कि बड़े घर की बेटी थी, Sanjay Rai ने शादी किया और इसके बाद से Sanjay Rai ने अपना कारनामा शुरू किया। आगे हम आपको पूरी कहानी बताएंगे कि सिक्योरिटी गार्ड से लेकर अरबपति बनने तक का सफर, पूरा का पूरा साम्राज्य खड़ा कर देने तक का सफर Sanjay Rai ने कैसे तय किया। बाकी नमस्कार, हमारा नाम मोहित कुमार सिंह है और आप Janta Junction देख रहे हैं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं असम से। असम में Sanjay Rai के पिता परचून की दुकान चलाते थे। संजय वहीं पर रहता था, छोटा संजय वहीं पर पढ़ाई लिखाई करता था। इसके बाद पापा असम छोड़कर गाजीपुर वापस आ गए। संजय भी पापा के साथ गाजीपुर वापस अपने गांव आ गया। यहीं पर आकर खेती वगैरह करने लगते हैं। संजय दसवीं पास करता है। परिवार की स्थिति इतनी भी ज्यादा ठीक नहीं रहती। वह मुंबई में चला जाता है सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी करने। मुंबई में नौकरी करते करते अचानक उसको गुजरात का कोई कांटेक्ट मिलता है। संजय इसके बाद गुजरात में चला जाता है। गुजरात के एक रिफाइनरी कंपनी में जाकर काम करने लगता है। रिफाइनरी कंपनी में कुछ साल तक काम करने के बाद संजय के दिमाग में आता है कि अब खुद का रिफाइनरी कंपनी बना देंगे। संजय इसके पहले जो इसकी पत्नी है उनसे Sanjay Rai शादी करते हैं। शादी के बाद से कहा जाता है कि बहुत अच्छी परिवार की थी, मतलब कि पैसा वगैरह उनके परिवार के पास बहुत था।
Sanjay Rai अपनी कंपनी खड़ा करने के लिए कुछ वहां के जो बड़े-बड़े उद्योगपति हैं उनसे कांटेक्ट करता है। कांटेक्ट करने के बाद उनको उनको कहता है कि आप लोग पैसा दीजिए, हम कंपनी बनाएंगे। Sanjay Rai को पैसा मिलता है, संजय वहां पर कंपनी खड़ा करता है और गुजरात में एक पूरी की पूरी कंपनी बनाता है। अब उस कंपनी का नाम होता है Kandla energy and chemical limited. अब यहीं से कहानी शुरू होती है। इसके बाद से अरबपति बनने का साम्राज्य खड़ा होने लगता है। Sanjay Rai वहां पर अपनी कंपनी चलाता है। कंपनी चलाते चलाते वह तिरपन कंपनियां खड़ी कर लेता है। इसके बाद तिरपन कंपनी खड़ी करने के बाद वह वापस गाजीपुर में आता है। गाजीपुर में जब Sanjay Rai आता है तो उसके पास पैसे की कोई कमी नहीं होती। कहा जाता है कि फोर्ब्स के बिलियनियर्स की सूची में वह शामिल हो चुका था, बिलियनियर्स क्लब में उसका नाम आ चुका था। मतलब कि अरबों खरबों का साम्राज्य Sanjay Rai शेरपुरिया खड़ा कर चुका था। अब गाजीपुर में जब Sanjay Rai आता है तो इसकी एक आध कहानी हम आपको सुनाते हैं। बताया जाता है कि संजय के पिता की तेरहवीं थी। संजय के दरवाजे तक आने के लिए सड़क नहीं थी, तो ठेकेदार ने अपने पैसे से रातों रात सड़क बनवा दिया। यह Sanjay Rai का प्रभाव था, Sanjay Rai की अपनी पकड़ थी, Sanjay Rai का अपना रुतबा था। कहा जाता है कि मात्र दो साल में ही गाजीपुर में आने के बाद राज्य के उप मुख्यमंत्री से लेकर सचिवालय तक Sanjay Rai बेधड़क कहीं आता था, कहीं भी चला जाता था। Sanjay Rai की अब तमाम तस्वीरों को देखिए। इस तस्वीर में महेंद्र सिंह धोनी है Sanjay Rai शेरपुरिया के साथ। इधर बगल में देखिए तो उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक है Sanjay Rai के साथ। इधर जब Sanjay Rai की गिरफ्तारी की खबर आती है तब एसबीआई बैंक, जिससे Sanjay Rai ने 1200 करोड़ का लोन लिया था, उसने एक नया नोटिस जारी किया। एसबीआई बैंक ने कहा कि अब हमको साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए से ज्यादा की वसूली करनी है और इसके लिए नोटिस जारी कर दिया। इधर 1200 करोड़ रुपए का जो लोन लिया गया था उस मामले में एसबीआई ने पहले से डिफॉल्टर घोषित कर रखा है। फिलहाल Sanjay Rai की कहानी बड़ी चर्चा में है। बताया जाता है कि Sanjay Rai ने जब पुलिस से पूछताछ हुई तब बताया कि तिरपन अलग-अलग जो कंपनियां हैं उनमें बावन कंपनियां फर्जी हैं। बावन कंपनियां असल में कहीं है ही नहीं, बल्कि एकमात्र कंपनी है जो गुजरात में है, जिसका नाम हमने आपको बताया Kandla energy and chemical limited. बल्कि बावन कंपनियां फर्जी हैं और इन बावन कंपनियों के माध्यम से अरबों का साम्राज्य खड़ा किया गया। अब इसके बाद एक और कहानी सुनिए कि Sanjay Rai दिल्ली में एक बंगले पर कब्जा कर लेता है। कहा जाता है कि अवैध तरीके से धोखा देकर दिल्ली में एक शानदार बंगले को Sanjay Rai ने कब्जा कर लिया और Sanjay Rai की अब तमाम कहानियां लोग सुना रहे हैं, लोग बता रहे हैं। मीडिया में कहा जा रहा है कि Sanjay Rai ठग नहीं महाठग है। तमाम प्रकार की कहानियां चल रही हैं। और आप सोचिए कि एक आदमी जो 10वीं पास करके सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी करने मुंबई जाता है, वह आदमी सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी करते करते तिरपन कंपनियों का मालिक बन जाता है और बाद में पता चलता है कि तिरपन में से बावन कंपनियां नकली हैं, एकमात्र कंपनी असली है। और उस आदमी के अरबों के साम्राज्य को देखकर पूरी की पूरी पुलिस हैरान हो जाती है। फिलहाल Sanjay Rai से पूछताछ चल रही है। Sanjay Rai सिरपुरिया एक एक खुलासे कर रहे हैं और आगे देखते रहिए क्या कुछ होता है। आगे और जो भी नई जानकारी, जो भी कुछ नया अपडेट निकलकर सामने आएगा, सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए आप हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो वहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।